आज च्रियकाल जी मैं मनप्रीत को और स्वागत करती हैं तोड़ आपने पंजाबी चैनल कुकिंग विद मनप्रेशे दो आज जब आपकार वेची कद्दू दे को उपते बना के त्यार करांगे जो की खान वेच बहुत स्वादी लागते हैं इक आपका कद्दू लवाँगे उसनों चंगी तरह तो ओगे छेल लवाँगे थोड़ा वड़ा कद्दू लिया है जिसदे आपका बीज ने काट देवाँगे अते फिर उपरला जड़ा पा आगया उससे देही आपका को उपते बना के त्यार करांगे जिमें की तुसी देख साकते हैं इसनों काट के मैं क्योंकि थोड़ा वड़ा है इससे कोड़ेंगी है कद्दू गाश नहीं होगा तैसे लए इसनों काट के दो भी हिस्चें विच कर लिया है ते होन इस दे बीज वाला जड़ा हिस्सा हो अपा चम्मच दी मदद दे नाल जा तुसी हाथ दी मदद दे नाल भी बार कट सकते हो एत्थे सारे बीज अपा बार कट के इसनों चंगी तरीके नाल त्यार कर लवांगी जिमें की तुसी देख रहे हो एक हिस्सा में कद्दू दा त्यार कर लिया है इसनों कोई भी कद्दू कश लेकि उसनी मदद दे ना है अते हुन एक पानी दा बाउल लेके उस दे वेच्चा पां कद्दू पाके तकरीबं 10 मिंट लई प्योंके राख दे वांगे इस दे नाल कद्दू दे उपर जो काला पन हो नहीं आएगा अते कद्दू पूरे तरीके नाल साफ हो जावेगा हुन चंगी तरह हथ दी मदद दे नाल पानी ने जोड़के आपका दूदा जड़ा मिक्स्चर हैगा उसनों त्यार करांगे ता इस दे लई इत्थी आपका सबतों पहला एक बाउल वेच्ण दा लवांगे तुसे एक कप ले साकते कप दी मदद दे नाल इसनों नाप लो ते इस दे वेच्च आपका वे हाथ ते मसल के थोड़ी जे ही अजवाईन ये तुसी अपने टेस्ट आपका साकते हो अते इत्थी मेरे कोले कुट्टा हुया सुक्का तनिया उसनों पालवांगे नाल ही अपका एक टेबल स्पून गरम मसाला अते थोड़ी जे ही हल्दी एड़ करांगे हल्दी सिर्फ अते इस दे नाल ही हाफ टेबल स्पून अपका लाल मिर्च अते एक टेबल स्पून अपका नमक दा एड़ करांगे नमक भी तुसी अपने स्वादन सार इते पा सकते हो इस दे नाल ही तुसी अमचूर पाउडर पा सकते हो अते मैं अते काली मिर्च दा पाउडर एड़ कर कर रही हैं यह एक तों हाफ स्पून इते एड़ कर सकते हैं इस देनाल भी टेस्ट बहुत ही उपर के अंदा है हुझ अधी मदद देनाल ही इस सारे मिक्सचर नो आपा चंगी तरीके नाल मिक्स कर लगांगी अते त्यान रखना है कि अपनों पानी दी बिल्कुल वी जरूरत नहीं पाएगी क्योंकि कुछो कोधी पानी बहुत चाठ देना तो इससे करके आप आथे पानी बिल्कुल भी नहीं यड़ करांगी स्का दू नो ही अपा चंगी तरीके नाल व्य संदे वेचे मिक्स कर देवांगी अते क्योंकि आप नमक वी यड़ कीता है नमक पॉन देन नाल भी कद्दू थोड़ा पानी चाड़ दिन दा है ते एक गल्द है थे होड़त्यान रखना जदो यह मेक्स्चर सारा तुसी त्यार कर लेता है इसनों ज्यादा टाइम देले नहीं रखना तुरांत ही इस दे जड़े कोफते हैं कि अहों बना के त्यार कर लेनी हैं क्योंक थोड़ा पानी चाड़ रहा है अस ते टिल्ड है होन अपर तुसी क्वांटिटी देख सकते हो कि किस त्रीके नलप इसनों त्यार कीते हैं एक कडाई नमागी उस दे विच आपा तेल गरम कर लमागी तेल तुसी अपने अकॉर्डिंग पा साकते हो जिते रफाइंड मदद देनाल जा चमच दी मदद देनाल छोटे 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 फ्री साइज ही कोपते पा देवांगे जो तुसी चाओ तै इसनों राउंड बॉल दी शेप देविच बनाके भी पा साकते हो बड़ तुसी इस तरह हाथ नाड़ी पायो ताकि अंदर तक चंगी तरीके नाल स अधीक गाल दा होटे आज रखना कि जोदो भी कोपते अपा पा देते हन यह बहुत जल्दी बनके त्यार होंदे हन ति गैस दा फ्लेम हमें शाहिए थे लो करके रखना है हाई फ्लेम दे उत्यकदे भी अपा कोपते त्यार नहीं करने क्योंकि इस देनाले है बहुत झूंन ब्राउन भी नहीं करना जेमें जो जो विच्चो आपा नो देखन एंगे क्योंकि कोपते त्यार रहiya हनों और कोपते अपा इनन दे विच्चों काड़ते जमागे जो जल्दी बनके त्यार हो गई हैं उननों होना अपा निथे चनी दी मदद दे नाल देखके उल्ट पोल्ट कारते हुए जो भी सिख चुके हैं उनननों अपा बार काड़ लवागे बहुत जादा ब्राउनी कारनी थोड़ा हलका ही रखना है कलर देख साकते हैं थोड़ा एक खुद भी पकन गी जो भार आपा साइड दे राख देवाँगी ते इस तरीके दे कोफते बना के अपा त्यार कर ले हैं ते ना नो एक टीशू पेपर दे उपर अपा काड देवाँगी अपने कोले जो बाकी बैटर बच्चे है उस दे भी अपा कोफते बना के त्यार कर ले हैं अपने कोले देख साकते हो एक कद्दू दोटी एर सारे कोफते बन के त्यार हैं अपने आपा मसाला त्यार करांगी जिस दे ले अपा ते प्यास काट ले हैं लसंदी अकलिया लेली यां टमटर अते हरीयां मिच्चा ते कड़ी पते लेलाई हैं तुसी देख सकते हो कि सारे कोपते बन के त्यार हैं ये बहुत ही स्वाधिश्ट बने हैं ते अंदर तिकर पूरी त्रीके नल पक चुके हैं होने अपा प्यास दे लसंदा परला पेस्ट बना लवांगी इसे तरह टमटर ते हरी मिच्च दा लग तो पेस्ट त्यार कर लवांगी इक कड़ाई लएक उस विच जो अपना तेल सी गा उसनों अपा जो एक्स्टा तेल सी नों काड़ते मांगे ते अद्धी कर्ची दे तकरीबन ही आप पेस्ट बैचे तेल रखांगे क्योंकि आपको पोपते भी तेल पनाई हैं इसलिए बहुत ज्यादा ओयल नहीं हो इसलिए प्यादा नीएं करना जिसनल नहीं था जीरा की अपना जाल जाएगा अप थोड़ा ही इसनों पकाना थे इस विच आपने जो प्याज हान उनननों पादे ये थे नों पमस तो दोन प्रॉणं हूं दिकर पका लँआं गांगे लाका आथे उससी तो बाद जोह ह्लक कर देवांगे ति इना नभी कुछ देड़ देलाई पक्कन देलाई चाड़ देवांगे देश आगदेओं कि अपना जड़ा मसाला हो चंगी तरीके नल पाके त्यार हो चुक्या है हुन इस दे वेच आप ने मसाले आड़ करांगे जिए स्वेच इक चमच हल्दी पाउडर एक तो डचेवर स्पोन तो हल्दी पाउडर पासाको। नमक टेस्ट अनसर इक चमच नमक आड़ कीमें इस दे नाल स्वेच आड़ tienepowder दोनों मेक्स है नहीं जो मैश आड़ कीदे हैं तो बाद आप इसनों चुलांदे में होए थोड़ा मलगर पर श्लांदी चाजिकु आफ कोपते आप ऐस देवेच पाके इसनू चंगी तरीके नल मिक्स कर लमागे। आते इस दे नाल ही आप आइथे इस देवेच एक गलास पानी दा एड कर देवागे। आते तांकि जो अपना मसाला हो नीचे ना लगगे ते चंगी तरह पाका के त्यार हो जावे। जो बाकी बचे होई कोपते हन ओवी आप ऐस देवेच पा देवागे। आते इनन नू चंगी तरीके नाल पककन देवेच चाड़ देवागे। त्यार रवी कि ये पककन देवेच बहुत जादा टाइम नी लेंदे। इसनों सरफ पांच तो साथ मिनेट तिकर ही पकाना है। तुसी चाहाँ ता इसनों तेज आच देवेच पका सकते हो। नहीं तक ऐसना फ्लेम लो ते ही पकाऊ। तक लो फ्लेम ते पकाना अल अपना जो मिसाला है हल्दी बगार हो भी चंगी तरह पाकी त्यार हो जावागे। इस दिन हाल ही अपना दिगगी मेर्च एड़ कीती है यह अपना कलर दे लई पाई है और ऑप्शनल है जिदो डेकॉल है ता तुसी एड़ कर सकते हो। आते एक ग्लास आपा पानी दा होर एड़ करांगे इस दे विच ते क्रीबन तिन तो चार ग्लास पानी दे अपने लागदे हैं ओ तो अडेटेड पैंड कार दा कि तुसी किन्ने तरीब नोनी चौने हो उसे अकौड़ेंगी तुसी पानी इस दे विच बाते जां काट पा सकते हों अते होन आप पैनानों पांच तो दास में पांच मिनट दे लए अपां टाक के नानों चंगे दरां पक्कंद ले राख दे वांगे तुसी देख सागते हों कि आपने गोब ते चंगे तरीके नल बानके त्यार हां मैंनों इस विच थोड़ी तरीका अट लाग रह सकते हैं यह पूरी तरीके नल त्यार हां क्योंकि अपांच पानी पाया इसलिए इसनों दो तो तर तिन मिनट ले टाके हो राख दे वांगे ते अपने गोब दे बनके पूरी तरीके नाल त्यार हां वीडियो वदी अलगी लाइक ते सब्सक्राइब ते शेयर जरूर करे इस दिन आलो बननोंगे होर वीडियो बनान दी